इस वीडियो में हम nifty का डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। नेक्स्ट वीक के लिए भी मंडे स्पेसिफिक लेवल्स की भी बात करेंगे। कंटिन्यूस देखेंगे तो मार्केट कंटिन्यूस एक बहुत अच्छे बुल रन में चल रही है। थर्सडे को भी हमने मार्केट में new life time high level लगते हुए देखे। कंटिन्यूस अप ट्रेंड गजब का मूव मार्केट दिखा रहा है लगातार। एंड हम तो आपको बार बार ये बता ही रहे थे कि मार्केट अप ट्रेंड में है, डरने की कोई जरूरत नहीं है। जो लोग बार बार आपको नेगेटिव बातें बताते रहते हैं मार्केट के बारे में, बार बार आपको कहते हैं कि अपना पोर्टफोलियो सेल कर लीजिए, लेकिन हम आपको बार बार यही बता रहे हैं कि अगर आपने प्रीवियसली भी अगर अपना पोर्टफोलियो बिल्ड नहीं किया, आप ऑलरेडी बहुत बड़ी रैली मिस कर चुके हैं, तो भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्ट फर्स्ट चीज, मार्केट बुल रन में चल रहा है, क्लियर कट अप ट्रेंड में चल रहा है, तो मार्केट में आपको ट्रेंड को फॉलो करना चाहिए। सेकंड चीज, इन्वेस्टमेंट एंड पोर्टफोलियो होता है लॉन्ग टर्म के लिए, तो लॉन्ग टर्म में वो आपको जरूर रिटर्न्स बना के देगा। और आज वीडियो के एंड में मैं आपको एक स्टॉक भी बताऊंगा जो गजब का स्टॉक लगता है मुझे, अपने सेक्टर में वो लीडर है और क्वालिटी के लिए जाना जाता है। तो अपने सेक्टर में वो लीडर है और क्वालिटी के लिए जाना जाता है। मैं सिर्फ स्टॉक का नाम आपको बताऊंगा, आप चार्ट्स जाके देखेंगे तो आपको गजब के रिटर्न्स दिखेंगे। सिस्टमेटिकली आप उसे अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट उसमें कर सकते हैं। तो वो जानेंगे लेटर पार्ट में वीडियो के। लेकिन अभी क्या बात करने वाले कि नेक्स्ट पूरे वीक के लिए भी और मंडे स्पेसिफिक क्या लेवल्स होंगे। अब ट्रेंड तो हमें पता लग ही रहा है, वो आपको बार बार मार्केट दिखा ही रही है। और इशू क्या है, मार्केट कहाँ तक कंटिन्यूस रैली, देखिए जो गजब की रैली आ रही है ना मार्केट में, अभी मार्केट में कोई स्टॉपिंग पॉइंट दिख नहीं रहा है कि मार्केट रुकेगी कहाँ। Daily new life time high level देखने को मिल रहा है, करेक्शन आई नहीं रही मार्केट में, हर डिप को बाय कर लेती है मार्केट। तो इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या होंगे, क्या मार्केट में हम 19,000 आने वाला है, तो इसी चीज का आंसर करेंगे इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नया सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। डेली आपके लिए बहुत ही परफेक्ट एनालिसिस लाते हैं। एंड हाँ, बैंक nifty का एनालिसिस ऑलरेडी हम आपको दे चुके हैं, वहां मार्केट कहाँ टॉप बना सकती है, क्या मेजर रेजिस्टेंस है, वो ऑलरेडी उस वीडियो में हम आपको बता चुके हैं, और क्या ब्रेकआउट लेवल होगा ऑलरेडी उस वीडियो में आपको बता चुके हैं। नहीं देखिए तो फर्स्टली उसे जाके जरूर देख ले, बहुत ही डिटेल्ड एनालिसिस किया वहां पे। लेकिन इस वीडियो में जानेंगे nifty का एनालिसिस। होप आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दिया करो। और इतना परफेक्ट डेली आपके एनालिसिस लाते हैं तो इतना तो आप कर ही सकते हैं ना। तो चलिए आते हैं हमारे एनालिसिस पार्ट पे। सबसे पहले देख लेते हैं थर्सडे को कैसी मार्केट देखने को मिली, कैसी एक्सपायरी थी। तो अब देखिए बहुत अच्छी गैप अप ओपनिंग हुई फिर से, ठीक है। और लेवल्स आपको क्लियरली क्या बताते हैं हम एक्सपायरी में, एवरी 50 लेवल पे मार्केट वर्क करती है। और आप देखिए क्या हुआ है मार्केट में, बहुत ज्यादा इंट्राडे में तो मूव्स हमें नहीं देखने को मिले थे, लेकिन अब एग्जैक्टली टॉप और डे लो देखिए, जब डिप आता है शार्प तो एग्जैक्टली मार्केट कहाँ सपोर्ट लेती है, 18,250 एवरी 50 लेवल पे मार्केट वर्क करती है, बताया था आपको। एग्जैक्टली 18,250 पे मार्केट सपोर्ट लेती है। डे लो एग्जैक्टली लेवल पे बना था और डे हाई कहाँ बनता है? 18,350, ये भी फिफ्टीज का लेवल है। तो एग्जैक्टली डे हाई भी फिफ्टीज के लेवल पे बना और एग्जैक्टली डे लो भी फिफ्टीज के लेवल पे बना। एक्सपायरी वाले दिन हमने क्लियर कट बता रखा है कि कहीं कुछ सर्च आउट या फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। सिंपली आपको हर फिफ्टीज के लेवल पे मार्क करना है और वहां से अपने ट्रेड्स बनाने। तो इंट्राडे देखेंगे तो बैंक nifty की तरह बहुत शार्प अपमूव तो नहीं देखे, लेकिन ऑलरेडी एक बहुत अच्छी गैप अप ओपनिंग थी एंड उसके बाद भी एक अच्छी पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली है। तो ये ओवरऑल इंट्राडे मार्केट थी। मंडे के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स की बात करते हैं, 19,000 का भी आंसर करेंगे, लेकिन मंडे के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स पहले जानते हैं। तो अभी देखिए मार्केट की क्लोजिंग 18,340 के आसपास आई है। तो immediate support and resistance level आपको बता देते हैं। रेजिस्टेंस ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड में चल रही है, तो रेजिस्टेंस लेवल जानना ज्यादा जरूरी है। अभी ऑलरेडी देखेंगे तो ऐसा दिख रहा है मार्केट गैप अप ओपनिंग कर सकती है। अगर हम सिंगापुर nifty को देखें तो एक अच्छा पॉजिटिव अपमूव दिखा रहा है वहां पे कि एक अच्छी गैप अप ओपनिंग हो सकती है। तो लेवल अपसाइड क्या रहेंगे? पहला रेजिस्टेंस 18,400 लेवल है, ठीक है, एंड उसके बाद जो लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो लेवल आता है वो आता है 18,470 और 18,500 का ये जोन बनाना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। 30 पॉइंट का जोन है 18,470 से 18,500। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है मार्केट में, क्योंकि अगर ये ब्रेक होता है ना तो उसके बाद जो 19,000 लेवल है वही हमें एक मेजर अप ट्रेंड में रेजिस्टेंस दिख रहा है मार्केट में। अगर मार्केट 18,500 और इस जोन को ब्रेकआउट कर देती है तो हमें डायरेक्टली रेजिस्टेंस जो और फर्दर अप ट्रेंड दिख रहा है वो 500 पॉइंट्स का दिख रहा है। देखिए छोटे मोटे लेवल्स नहीं, 500 पॉइंट्स की बात कर रहे हैं। अगर मार्केट 18,500 के अबव क्लोज हो जाती है, उसे ब्रेकआउट करती है, तो 19,000 एक नेक्स्ट मेजर हर्डल आएगा मार्केट में, वहां पे रेजिस्टेंस दिख रही है। तो आपको जरूर याद रखना है कि अभी इमीडिएट ये मेजर रेजिस्टेंस है मंडे के लिए भी, जैसा कि दिख रहा है गैप अप ओपनिंग हो सकती है, तो हो सकता है इस जोन के जस्ट बिलो ही हम ओपन हो या इस जोन के आसपास ही हम ओपन हो, तो ये बहुत ही मेजर रहेगा। अगर ये ब्रेक हो जाता है तो बहुत अच्छी और फर्दर कंटिन्यूस रैली देखने को मिल सकती है और जल्दी ही मार्केट में 19,000 लेवल आ सकता है। तो रेजिस्टेंस लेवल क्या हो चुके हैं 18,400 एंड उसके बाद ये हमारा जोन 18,470 से 18,500 बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर ये ब्रेक हुआ तो टारगेट क्या है 19,000, ठीक है। रेजिस्टेंस लेवल की बात हो गई। मेजर सपोर्ट कहाँ पे अब अब सबसे पहले आपको मैं इमीडिएट सपोर्ट की जगह मेजर सपोर्ट अपडेट कर देता हूँ। तो अब मार्केट में जो मेजर सपोर्ट लेवल है ना वो है 18,160। जब तक ये ब्रेक नहीं हो रहा बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी रहेगी, हर डिप को आपको बाय करना है। 18,160 एक बार ब्रेक होता है तो फर्दर हमें 200 300 पॉइंट्स का फॉल देखने को मिल सकता है, लेकिन 18,160 के बिलो ही ये मेजर फॉल देखने को मिलेगा। तो अपसाइड मेजर रेजिस्टेंस अभी के अकॉर्डिंग नेक्स्ट वीक में क्या आ रहा है 18,470 से 18,500 का जोन, और सपोर्ट क्या इंपॉर्टेंट 18,160। मेजर दो लेवल क्लियर हो चुके हैं और अपसाइड तो ब्रेकआउट मिला तो 500 पॉइंट्स की फर्दर रैली आ सकती है। ठीक है, मेजर लेवल्स मैंने आपको अपडेट कर दिए थे। अब इमीडिएट सपोर्ट लेवल्स क्या है? इमीडिएट मार्केट में पहला सपोर्ट आएगा 18,320 पे, पहला सपोर्ट। उसके बाद 18,250 पे, जहां ऑलमोस्ट हमने थर्सडे को मार्केट में लो लगाया था, एंड उसके बाद लेवल आता है 18,200 एंड फिर इंपॉर्टेंट लेवल 18,160। तो चार सपोर्ट लेवल्स है, पहला 18,320, उसके बाद 18,250, फिर 18,200 एंड फाइनली 18,160। अब एक और रीजन है 19,000 आपको बताने का, 18,500 के बाद ऑप्शन चेन को देखते हैं, वहां क्या पता लग रहा है। ऑप्शन चेन देखिए, मैक्सिमम ओआई कॉल साइड पता कहाँ पे बन रहा है? तो वो हमारा बन रहा है 19,000 पे, 38,000 पोजीशन। इमीडिएट मैक्सिमम ओआई हमारा है 19,000 पे। सेकंड हाईएस्ट ओआई आ रहा है 18,500 पे। जो हम बात भी कर रहे हैं चार्ट्स पे भी कि अगर 18,500 से ब्रेकआउट मिलता है तो 19,000 मार्केट में आ सकता है, 500 पॉइंट्स की रैली आ सकती है 18,500 के अबव। वहां पे एक रेजिस्टेंस है, वो ब्रेक हुआ तो एक फर्दर ब्रेकआउट मिलेगा और 500 पॉइंट्स की रैली आ सकती है मार्केट में। ठीक है, सपोर्ट लेवल्स की बात करें तो 18,200 पे एक सपोर्ट मिल जाता है मार्केट को अच्छा। 18,200 पे एक अच्छा सपोर्ट है, जैसा कि हमें चार्ट पे दिख रहा था 18,160, तो उससे थोड़ा अबव ही ऑप्शन चेन पे एक अच्छा सपोर्ट आ रहा है 18,200 पे। तो सपोर्ट क्लियर कट 18,200 पे और रेजिस्टेंस है 18,500 पे ऑप्शन चेन के अकॉर्डिंग। चार्ट्स पे रेजिस्टेंस 18,500 ही है, लेकिन सपोर्ट है 18,160। चलिए अब मैं आपको स्टॉक के बारे में बता देता हूँ जिसने मल्टी बैगर रिटर्न दिया मार्केट में, और जो मैं आपको एडवाइस भी कर रहा हूँ कि आप अपने पोर्टफोलियो में इसे ऐड कर सकते हैं। फर्दर भी आपको लॉन्ग टर्म में ये अच्छे रिटर्न्स बना के देगा। चलिए, आपने स्टॉक सुने होंगे जिन्होंने मल्टी बैगर रिटर्न दिए, लेकिन वो काफी पुराने स्टॉक्स थे। लेकिन ये एक ऐसा स्टॉक है जिसने लेस देन 10 ईयर में गजब के रिटर्न दिए। इसने जो रिटर्न दिए हैं वो ऑलमोस्ट 150x दिए हैं, 150 टाइम से भी ज्यादा रिटर्न दिए। अब 150 टाइम्स का मतलब क्या है पहले आप वो समझ लीजिए कि अगर आपने इस स्टॉक में 1 लाख इन्वेस्ट किया होता, अब मैं ज्यादा पुराना डाटा भी नहीं बता रहा, 2012 में, यानी ऑलमोस्ट 9 ईयर बैक, अगर आपने इस स्टॉक में 9 ईयर बैक 1 लाख इन्वेस्ट किया होता तो आज उसकी वैल्यू 1.5 सीआर होती। ये मतलब है 150x का। 10x क्या होता है 1 लाख का? 10 लाख। 100x क्या हो गया? 1 सीआर, 1 करोड़ यानी, ठीक है, ये 1.5 करोड़ हो जाता है, यानी 1 लाख की वैल्यू 1.5 करोड़ हो जाती विद इन 9 इयर्स। अब मैं आपको दिखा देता हूँ स्टॉक। इस स्टॉक का नाम है एस्ट्रल। देखिए डिटेल में एनालिसिस आपको नहीं दे रहा हूँ क्योंकि मोस्टली लोगों को स्टॉक ही जानना होता है, एनालिसिस नहीं चाहिए होता है। अगर आपको इसका डिटेल एनालिसिस चाहिए, फंडामेंटल भी टेक्निकल भी, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं इसका डिटेल एनालिसिस आपको दे दूंगा। लेकिन अभी मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ, स्टॉक का नाम है एस्ट्रल और आप देखिए 2012 में इसका प्राइस ऑलमोस्ट 15 रुपीज था, ठीक है, फिफ्टीन रुपीज का शेयर था ये 2012 में। स्टार्टिंग में स्लो एंड ग्रेजुअल इंक्रीज हुआ, 15 से 42 हुआ 2013 में, 2014 में 98 हुआ। हर ईयर रिटर्न बहुत अच्छे दे रहा है, डबल हो रहा है हर ईयर। आप देखिए, उसके बाद 2014 में 98 हुआ, उसके बाद 2015 में 264 हुआ। एवरी ईयर डबल तो हो ही रहा था। उसके बाद थोड़ा स्टेगनेंट हो गया अगले दो साल, ठीक है। 2017 में भी 244 था। उसके बाद फिर गजब की रैली आई, ऑलमोस्ट ये 900 पहुंच जाता है। ठीक है, 15 रुपीस का शेयर 900 हो चुका था 2020 तक, गजब के रिटर्न ऑलरेडी दे चुका था। आप देखिए, उसके बाद कोविड के क्रैश में स्लाइटली फॉल आता है, इसमें कोई बहुत बड़ा फॉल नहीं आता। कोविड के क्रैश में स्लाइटली हमें फॉल देखने को मिलता है एंड फिर इसमें वन साइडेड रैली स्टार्ट होती है। लो लगता है ऑलमोस्ट 650 का और वहां से ये रैली स्टार्ट होती है और 2400 हो जाता है ये शेयर। तो 15 रुपीस का शेयर 2400 हो जाता है। आप देखिए, तो गजब के मल्टी बैगर रिटर्न दिए हैं एंड अपने सेक्टर में एक बहुत ही माना हुआ नाम है स्टॉक का। ठीक है, आप खुद इसके ऊपर थोड़ा रिसर्च कीजिए और आप चाहते हैं मैं इसका डिटेल एनालिसिस करूं तो मुझे कमेंट में बताएं। लेकिन ये एक स्टॉक ऐसा है जो आप अपने पोर्टफोलियो में कंटिन्यूस ऐड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म में और बहुत ही गजब के आपको रिटर्न्स दे सकता है। ऑलरेडी बहुत गजब के रिटर्न दिए हैं, आप देख सकते हैं एवरी ईयर डबल हो रहा था, लास्ट वन ईयर में तो 4 टाइम्स हो चुका है। तो गजब के रिटर्न्स दे रहा है, कंटिन्यूस दे रहा है। ऐसा नहीं कि कभी कोई इसमें मेजर डिप आया और कभी कोई मेजर फॉल आया, सिंगल डायरेक्शन में ही चल रहा है। कंसोलिडेट जरूर हुआ था बीच में 2 साल, लेकिन सिंगल डायरेक्शन में अप ट्रेंड ही देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को आप जरूर अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कोई क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। इसके अलावा चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दें। एंड अगर आप हमारे साथ सीखना चाहते हैं, जो हमारा 1 वीक का हेजिंग बैच रहता है जहां हम लाइव ट्रेड्स के साथ आपको हेजिंग सिखाते हैं, तो उसका पार्ट बनना चाहते हैं तो सिंपली हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.